आज की इस वीडियो में हम class 9th और जो आपका इलेवेंथ क्लास है इसकी Date Sheet के बारे में डिस्कस करने वाले। आपकी जो है Date Sheet को लेकर बहुत ज़्यादा जो है आ, मतलब कंफ्यूजन हो रही थी बच्चों को कि हमारी Date Sheet कहाँ है। तो आपकी Date Sheet आ चुकी है, कुछ इस तरह से आप देख रहे होंगे, यहाँ पे आपका लिखा हुआ है और यहाँ जो है आपको डेट दिख रहा होगा दो तारीख ग्यारहवां महीना 2021, आज की डेट है जहाँ पे आपका जो है Date Sheet आ गया है और कुछ ऐसा सर्कुलर आया है, आप देख रहे होंगे। यहाँ पे आपको ये सारी चीज़ पढ़ लेनी है। बाकी में जो इम्पोर्टेंट है हमारे लिए वो है Date Sheet. बाकी ये सारी चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ज़रूर पढ़ना है। क्वेश्चन अटैम्प्ट कैसे करने हैं या क्वेश्चन आएंगे किस तरह से, एमसीक्यू बेस्ड जो है क्वेश्चन आने हैं, आप सभी को पता ही होगा, तो ये आपको पढ़ना है। मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा। उससे पहले बात कर लेते हैं हम Date Sheet के बारे में कि आपका जो कौन सा पेपर है, किस दिन है, किस सब्जेक्ट का पेपर किस दिन है, उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ आप नीचे ही साइड आएंगे तो यहाँ पे आपका जो है Date Sheet यहाँ नीचे दे रखा है। तो यहाँ आप देख रहे होंगे आपको जो है Date Sheet में यहाँ बताया गया है कि ये आपका जो है आ, ये आपका Date Sheet है, जहाँ पर आपके जो है यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको टाइम दे रखा है। आपका ये ज़रूर याद रखना है आपको, ये जो आपका Date Sheet है वो Term 1 के लिए है। यहाँ पे आपका लिखा हुआ है timing for mid term examination, यानी Term 1 के लिए आपका जो है Date Sheet है। यहाँ पे आपको टाइम भी बता दिया है। टाइम जो आपका मॉर्निंग शिफ्ट है उनका रहेगा नौ से साढ़े दस बजे, यानी नब्बे मिनट का आपका जो है एग्ज़ाम होना है, नब्बे मिनट का आपका पेपर होना है। तो वहीं इवनिंग शिफ्ट की बात करें तो तीन से साढ़े चार बजे तक जो है आपका एग्ज़ाम होगा। तो ये जो है नॉर्मली बात है थी जो आपको पता होनी चाहिए कि आपका जो पेपर है वो कितने बजे से कितने बजे तक होना है। बाकी बात करें तो कौन सा सब्जेक्ट जो है आपका किस दिन होने वाला है, तो यहाँ आप देख सकते हो कि यहाँ आपके डेट डेट लिखे हुए, डे लिखे हुए एंड class 9th और 11th लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे, जो पहले मैं 9th class की बात कर लेता हूँ, यहाँ 9th लिखा हुआ है, तो ये सारे सब्जेक्ट जो है 9th class के हैं। 9th class के जो है ये Date Sheet है, ये वाली लाइन जो है आपकी ये वाली। तो सबसे पहले हम 9th class की बात कर ले तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे एक तारीख को आपका जो है नेचुरल साइंस का पेपर है। एक तारीख का मतलब है एक तारीख बारहवां महीना 2021, तो एक दिसंबर से जो आपका एग्ज़ाम जो है वो चालू है। एक दिसंबर को सबसे पहले 9th class का नेचुरल साइंस का पेपर है। उसके बाद जो आपका छः तारीख है यहाँ पे आपका सोशल साइंस का पेपर है। मैं आपको पीडीएफ देख लो, दे दूँगा, तो आपको आप जो है वहाँ डाउनलोड करके अच्छे से अपने जो मेन सब्जेक्ट आपके होंगे वो आपको लिख लेने। तो सोशल साइंस का हो गया। जैसे अगला है मैथ का पेपर, तो मैथ का पेपर जो है यहाँ आप देख रहे होंगे आठ तारीख को दिखा रहा है। फिर अगला है आपका हिंदी ए, हिंदी ए का जो एग्ज़ाम है वो आपका होना है दस तारीख को, यहाँ दस तारीख है, फ्राइडे है दस तारीख को। फिर अगला है आपका इंग्लिश का, इंग्लिश का आपका चौदह तारीख को है। फिर अगला है संस्कृत, उर्दू, और पंजाबी, ये सारे सब्जेक्ट जो आपके सोलह तारीख को होने हैं। तो ये जो थी Date Sheet वो थी class 9th के लिए, ये आपकी जो Date Sheet है ये नाइन्थ की है। अगला जो इलेवेंथ की बात करें तो इलेवेंथ की जो Date Sheet है, सबसे पहला जो आपका पेपर है वो वो है आपका पॉलिटिकल साइंस का एक तारीख को। उसके बाद आपका जो है सेकंड जो एग्ज़ाम है आपका फिजिकल एजुकेशन का, वो आपका यहाँ दिख रहा होगा आपको, ये तीन तारीख को दिखा रहा है। अगला जो है इकोनॉमिक्स का, इकोनॉमिक्स का आपका जो है छः तारीख को है। और उसके बाद बात करें इंग्लिश कोर की, तो इंग्लिश कोर का जो एग्ज़ाम होने वाला वो है सात तारीख को। उसके बाद आपका साइकोलॉजी और ये आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है वो होने वाला है आठ तारीख को। इसके बाद संस्कृत सॉरी इसके बाद मैथ है आपका, मैथमेटिक्स का जो एग्ज़ाम होगा वो आपका नौ तारीख को होगा। तो नौ तारीख को हो गया आपका मैथमेटिक्स। अगला जो पेपर है आपका बायोलॉजी और संस्कृत का है, वो आपका होना है दस तारीख को। दस तारीख को हो गया आपका बायोलॉजी और संस्कृत का। फिर आपका जो अगला है केमिस्ट्री अकाउंटेंसी, तो ये आपका जो होने वाला है वो है तेरह तारीख को। फिर उसके बाद आपका हिंदी का होगा, इलेवेंथ की बात कर रहा हूँ मैं अभी तक जो भी सब्जेक्ट है यहाँ के, यहाँ के जो सारे सब्जेक्ट है वो इलेवेंथ के हैं। तो यहाँ पर जो आपका अगला जो था हिंदी का था, हिंदी का जो आपका होगा वो है चौदह तारीख को। फिर उसके बाद आपका बिजनेस स्टडी और ज्योग्राफी का जो ये आपका सब्जेक्ट है ये पंद्रह तारीख को होना है आपका। फिर इसके बाद होना है आपका होम साइंस का, होम साइंस का जो होने होना है आपको सोलह तारीख को जो है आपका होम साइंस का हो जाएगा। और लास्ट जो बचा आपका फिजिक्स और हिस्ट्री वो आपका सत्रह तारीख को। तो जैसे बच्चे जो है इलेवेंथ के बच्चों के लिए थोड़ी कन्फ्यूज़न हो तो मैं बता दूं कि जो भी आपने स्ट्रीम चूज़ किया, जैसे आर्ट्स होता है, साइंस होता है, कॉमर्स होता है, जैसे आर्ट्स का सब्जेक्ट बता दूँ, पॉलिटिकल साइंस होगा उनके पास, फिजिकल होगा, ठीक है, इकोनॉमिक्स भी हो सकता है, इंग्लिश भी हो सकता है, ठीक है, और आपका जो हो जाएगा संस्कृत भी हो सकता है, आपका हिंदी होगा, ज्योग्राफी होगा, home science, physical sorry history, ये फिजिक्स है। तो ये जो है मेनली जो हो सकते हैं आर्ट्स सब्जेक्ट, आर्ट्स जो स्टूडेंट है आर्ट्स के उनके लिए हो सकता है। तो जैसी आपका स्ट्रीम है वैसे ही आपको जो है एक पेपर पे लिख लेना है आपको Date Sheet. जैसे साइंस का है तो साइंस में आपको कौन कौन से सब्जेक्ट है आपके साइंस के, आपका कॉमर्स है तो कॉमर्स में आपके कौन कौन से सब्जेक्ट है। बाकी ये कुछ नोट लिखे हुए नीचे आपको ये ज़रूर पढ़ लेना है। मैं पीडीएफ जो है टेलीग्राम ग्रुप में सेंड कर दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप में अगर आप आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे लिंक भी मिल जाएगा आपको टेलीग्राम का, और वहां आपको ये पेपर भी मिल जाएगा जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और आपको पूरा पढ़ना है, मैंने सिर्फ आपको Date Sheet बताई है, अंदर की चीज़ें नहीं बता रहा हूँ, टाइम भी कम है और Date Sheet जानना आपको बहुत ज़रूरी है। बाकी वीडियोज़ नहीं आ पा रही है class 11th के लिए क्योंकि काफ़ी दिनों से जो है मेरी तबीयत ख़राब चल रही है और साथ ही जो है कुछ आ, पर्सनल प्रॉब्लम चल रही है, जिसकी वजह से वीडियोस नहीं आ पा रही है। लेकिन जो Date Sheet थी वो बनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि आपका एग्ज़ाम कब है। तो इसलिए मैं आज जो है Date Sheet बता रहा हूँ। कुछ दिनों बाद जो है क्लास 11th की जो है एक अच्छी शुरुआत करेंगे हम, एक अच्छी तैयारी करवाएंगे आपको, जहाँ पर आप अच्छे नंबर पा सकते हैं फर्स्ट टर्म में। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और ये जो है आपको टेलीग्राम ग्रुप में ज़रूर ले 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 लेना है। फिर उसके बाद आप जो है एक बार देख लेना है आपको जो मैंने आपको नहीं बताया, जैसे ये इंपॉर्टेंट सर्कुलर, इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़ लेनी है। तो यही था आज का वीडियो। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलता हूँ आपसे अगले और एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक ले जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।